हेलो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोडिफिकेशन मिलती रहें और अपने प्रोब्लम्स और कमेंट बॉक्स में सेर जरूर करें नव लें डिशक्राइब या इंप्लिशिक एक ट्रिशिक एड्रसीं मौह मस सब्सक्राइब कर देदेल्ज में मौह म्में मौह मिंपलाइब सब्सक्राइब भर्भभला था 10 JOHN आंक को के अंदर ही एफलिएवल रॉत flawed jurisdiction इन्फर्मेशन होता है ओपकोड के अंदर ही अपकोड के अंदर ही एविलेबल रहता है ठीक है जैसे सेट केरी ठीक है सेट केरी अगर इस तरह का इंस्ट्रक्शन एविलेबल है सेट करेगा कि क्यारी फ्लैक को सेट करेगा यानि कि यहां पर हमको एक्स्ट्रा कहीं से कोई ना तो मेमोरी रिफर करने की ज़िए ना ही कोई यहीं रिफर करने की जब होता है और निसेसरी इंफर्मेशन जोकि रिक्वार्ड है इस एक्सन को परफॉर्म करने के लिए एविलेबल है इसका सिर्फ यहीं प्यूजी होता है हम लोग क्या पढ़ते है इस टैक में बाई डिफर्ट लोकेशन क्या होता है टॉप तो लेट से कि ए एंड बी परजेंट है इस टैक के अंदर हम को क्या करना है कि हमको पड़ा था कि जब स्टाइक पर करते हैं तो क्या करता है कि फर्स्ट काम करेगा इंड जर ये को ठीक है next क्या करेगा add करेगा add यह एड करेगा तो क्या जाएगा answer a plus b then push करें तो stack के अंदर क्या जाएगा a plus b stack में by default location top होदा था आमको अलग से address देने की कोई requirement नहीं थी stack के अंदर तो जो भी zero address instruction होंगे zero address instructions जो भी zero address instructions होंगे यानि कि जिनको perform करने के लिए हमको कोई अलग से ना तो memory access करने की जरूबत है ना ही registers कोई अलग से address देने की जरूबत नहीं है जहां पर कोई value present है तो यह सारे zero address instructions implied or implicit addressing modes के अंदर आते हैं करने हम लोग क्या देखें कि जो upgrade होता है वो all necessary information कंटेंड करता है कंटेंड करता है जो कि किसी भी operations को perform करने के लिए required है क्या है क्या है है